अब आदाब, सबसे पहले गुजारिश है मेरी, कि अजर कोई गल्ती हो, तो माख कर देना तो अब मैं शुरू करना चाहूँगा, हसीन शाहमे गालिब के शेयर से शुरू करूआ कि इश्क ने गालिब, देख तुझे निकम्मा कर दिया तू भी आदमी बड़ा काम का था इस से बहुए फिर इसके बाद जिदर मुरादवादी साब का एक खेरोर है ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ दीजिए आग का दर्या है और डूप के गाना है सो इन दोनों स्वेरों साब समझ सकते हैं कि हर आदमी के लिए इसके के एक अलग डेफिनिशन ठीट, फिर एक और नाचीज एक नौ सीख्या आदमी है प्रशान शर्मा उसके अनुसाब कुछ ऐसा है मैंने गालिब को मुखातिब करके शेली था प्रशान शर्मा प्रशान शर्मा तो अब शुरू करता हूँ यह मैंने मेरी चांद के लिए लिखी ऐसे आप सभी के चांद होंगे बाजार में हजारों चांद होंगे आशीकों के बाजार में हजारों चांद है तुम जैसे आशीकों के बाजार में हजारों चांद है तुम जैसे सोचता हूँ सब के सब बेवफ़ा हो गया चांद के हैं चेहरे अनेक हर रात का है पुन्यमा से अमावस तक चांद बढ़ता रहता है गड़ता रहता है दिनो दिन बगलता रहता है हर रात का अलग चेहरा चांद के हैं चेहरे अनेक हर रात का है सोचता हूँ चेहरे तेरे भी दो चार है क्या रातों को आस्मान में निहारा करता हूँ अक्सा तुम भी आएने में खुद को निहारती हो क्या तु खूबसूरत है बेहर तेरा रंग नूर है तु खूबसूरत है बेहर तेरा रंग नूर है पर चांद में भी होते हैं कुछ दाथ तुम जानती हो क्या इस पर ध्यान दीजिएगा थोड़ा तेरे तमाम किस्सों में एक मेरा हिस्सा बड़ा मशूर है मतलब आपके जितने भी रहे मेरे रक्की बोन तेरे तमाम किस्सों में एक मेरा हिस्सा बड़ा मशूर है मुझे अपनी कहानी का सबसे हसीन किर्दार मानती हो क्या तेरा यूँ बदल जाना अच्छा नहीं है जान आशिकी में रिवाज बेवफाई रिवायती है क्या जितना भूलना चाहूं तुम्हें तुम उतना आद आती हो ये मेरी जान तुम मेरी महपपत हो क्या और अब इसे से खत्म करूँआ कि दिन में तुम गुम रहती हो रात को आस्मान में रहती हो मेरी जान तुम मेरी चान हो क्या थैंक्यू